नमस्कार दोस्तों, कल के ट्रेडिंग सेशन 23 march को Nifty और bank nifty को हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, कौन-कौन से important levels Nifty और bank nifty में रहने वाले हैं, पूरी डिटेल में एनालिसिस के साथ में कल Expiry का ट्रेडिंग प्लान इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाला लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सबसे पहले देख सको। साथ ही हमारे telegram channel को ज्वाइन करना चाहते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, डायरेक्टली आप लोग जाके ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव मार्केट में कोई भी अपॉर्चुनिटी रहती है वो हम आपके साथ में शेयर करते रहते हैं। चलिए देखते हैं सबसे पहले bank nifty की एनालिसिस, उसके बाद में हम देखेंगे Nifty फिफ्टी की एनालिसिस। दोस्तों bank nifty की फाइनल क्लोजिंग हमें देखने को मिल रही है 40,000 के आसपास में एंड प्रीवियस क्लोजिंग से हमें यहाँ पे 104 पॉइंट है वो पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिल रही है। दोस्तों आज की कैंडल आपको एक रेड कैंडल जरूर देखने को मिल रही है, बट मार्केट की जो ओपनिंग हुई थी वो गैप अप ओपनिंग हुई थी एंड यहाँ पे जो क्लोजिंग हुई है वो क्लोजिंग यहाँ पे थोड़ी सी नीचे देखने को मिल रही है, इसी वजह से रेड कैंडल देखने को मिल रही है। बट मार्केट ओवरऑल यहाँ पे पॉजिटिव क्लोज हुआ है, 104 पॉइंट यहाँ पे पॉजिटिव क्लोज हुआ है। एंड दोस्तों डेली टाइम फ्रेम में जो एक हमारा इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया था अब हमारा रेजिस्टेंस बन चुका है, इसी के आसपास में मार्केट ने देखिए यहाँ पे क्लोज किया है, यहाँ पे थोड़ा सा टाइम स्पेंड कर रहा है। अब हो सकता है कि आपको कल के दिन Expiry के दिन आपको एक अच्छा खासा वन वे मूवमेंट है वो देखने को मिल सकता है, या तो अगर मार्केट यहाँ पे ऊपर की साइड में ब्रेकआउट करता है तो कल के दिन आपको एक अच्छा खासा मूवमेंट ऊपर की साइड के लिए देखने को मिल सकता है, या फिर फिर से डाउन साइड में आता है तो डाउन साइड में भी आपको एक अच्छा खासा मूवमेंट कल Expiry के दिन आपको देखने को मिल सकता है। चलिए देखते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम में हम लोग bank nifty को किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, कौन-कौन से लेवल्स हमारे लिए इंट्राडे के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों आप लोग देख सकते हैं आज के दिन का मार्केट यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल शांत मार्केट आपको देखने को मिल रहा है, जो हम कहते हैं कि तूफान से पहले मार्केट में शांति है। तो सेम दोस्तों कल का ओपनिंग सेटअप हमारा ये रहेगा कि अगर मार्केट इसी जोन में कल के दिन ओपन होता है, जो मार्केट ने आज के दिन रेंज बनाई है, अगर इसी जोन में मार्केट ओपन होता है तो सबसे अच्छा हमारा ट्रेडिंग सेटअप रहेगा। यहाँ पे पन-, 10-15 मिनट टाइम स्पेंड करता है, उसके बाद में अगर ऊपर की साइड में ब्रेक करता है तो हम लोग यहाँ पे बाइंग साइड के लिए जाने वाले हैं। हमारा जो डायरेक्टली टारगेट रहेगा दोस्तों वो रहेगा 40,400 का टारगेट, क्योंकि देखिए इसी रेंज के आसपास में मार्केट ने टाइम स्पेंड किया था यहाँ पे, तो ये हमारा एक सप्लाई एरिया है, तो यहाँ पे डायरेक्टली आपको टारगेट है वो देखने को मिल सकता है। मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ, जो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ऊपर की साइड में ये एक रेंज बनाई थी मार्केट ने 40,400 से लेके 40,600, यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ, उसके बाद में ब्रेकडाउन आया था। तो सबसे पहला टारगेट हमारा रहेगा 40,400 का, उसके बाद में 40,600 का। अगर इस रेंज को मार्केट ब्रेकआउट करता है तो हम लोग अपसाइड के लिए एक अच्छा टारगेट है वो कैप्चर कर सकते हैं, या फिर मार्केट 10-15 मिनट यहाँ पे टाइम स्पेंड करने के बाद में ब्रेकडाउन करता है तो हमारे लिए टारगेट बनेगा दोस्तों 39,600 का टारगेट, क्योंकि ऑलरेडी दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इसी रेंज में मार्केट ने देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया था 2-3 बार, यहाँ पे रेजिस्टेंस, यहाँ पे रेजिस्टेंस एंड यहाँ पे मार्केट ने देखिए यहाँ पे एक कंसोलिडेशन हुआ, टाइम स्पेंड किया था एंड उसके बाद में ब्रेकआउट आया था। तो ये हमारा एक डिमांड एरिया है उनतालीस हज़ार छः सौ। उनतालीस हज़ार छः सौ हमारा टारगेट रहेगा। अगर मार्केट इस रेंज को डाउन साइड के लिए ब्रेक करेगा, अगर फ्लैट ओपनिंग देने के बाद में ब्रेक करता है तो ये हमारा टारगेट है वो सबसे पहला रहने वाला है। अगर मार्केट इसमें ओपन होने के बाद में उनतालीस हज़ार छः सौ के आसपास में आता है, यहाँ से अगर बायर्स एक्टिवेट नहीं होते हैं, फिर से यहाँ पे थोड़ा ऊपर जाता है, यहाँ पे थोड़ा टाइम स्पेंड करता है, डाउन साइड में ब्रेकआउट आता है, तो फिर से हम लोगों का टारगेट रहेगा दोस्तों उनतालीस हज़ार चार सौ का लेवल। देखिए यहाँ पे भी मार्केट ने दो बार सपोर्ट फेस किया है, तो अगर फिर से यहाँ पे आता है तो फिर मार्केट में थोड़ा क्या है कि गिरावट फिर से आपको देखने को मिल सकती है। पर बट हम लोग यहाँ पे दो, दोस्तों एक्सपेक्ट करेंगे कि मार्केट यहाँ पे अपसाइड के लिए ब्रेक करेगा एंड अपसाइड की तरफ में आपको एक अच्छा खासा मूवमेंट है वो कल के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल सकता है। अगर market already gap up opening हो जाता है तो दोस्तों आपको वेट करना है। हो सकता है कि मार्केट में आपको चालीस हज़ार चार सौ के लेवल के आसपास से आपको फिर से गिरावट देखने को मिल सकती है। अगर यहाँ पे आपको कोई भी बीरिश कैंडल स्टिक्स देखने को मिलती है तो आप लोग यहाँ पे सेल कर सकते हैं और आपका जो टारगेट रहेगा दोस्तों वो रहेगा चालीस हज़ार का लेवल। क्योंकि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, एक बार हम लोग ओपन इंटरेस्ट का डेटा चेक करते हैं, उसमें आपको देखने को मिलेगा कि कौन-कौन से लेवल्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं दोस्तों आज के दिन सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग कहाँ पे इंक्रीज हुई है, चालीस हज़ार के लेवल पे। देखिए लंबी सी आपको कैंडल देखने को मिल रही है, लंबा सा आपको ग्राफ देखने को मिल रहा है, तो चालीस हज़ार पे पुट राइटिंग देखने को मिल रही है जो एक हमारा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है रहने वाला है। और मार्केट की क्लोजिंग भी दोस्तों चालीस हज़ार के आसपास में है। तो अगर कल के दिन मार्केट देखिए गैप अप ओपनिंग हो जाता है तो इन सारे लोगों को यहाँ पे प्रॉफिट शो करेगा एंड मार्केट यहाँ पे फिर से थोड़ी देर के लिए साइडवेज मोमेंटम कर सकता है। उसके बाद में आपको वेट करना है। अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग देता है तो आपको वेट करना है। रेंज बनाने के बाद में अगर फिर से चालीस हज़ार की तरफ आता है तो फिर आप लोग यहाँ पे चालीस हज़ार के आसपास में बाइंग अपॉर्चुनिटी देखेंगे। जो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं चालीस हज़ार पे अच्छी खासी पुट राइटिंग इंक्रीज हुई है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना। ओवरऑल दोस्तों मार्केट का जो सेंटीमेंट है वो अभी भी थोड़ा सा नेगेटिव बना हुआ है, क्योंकि आप लोग यहाँ पे देखेंगे डेटा देखेंगे तो आज के दिन देखिए कॉल राइटिंग यहाँ पे देखिए होल्ड की गई है, चेंज की गई है, कॉल राइटिंग यहाँ पे इंक्रीज की गई है। और आप लोगों को देखने को मिलेगा ओवरऑल जो डाटा है दोस्तों उसमें भी आपको देखने को मिलेगा कि सबसे ज़्यादा देखिए कॉल राइटिंग सैंतालीस मिलियन के आसपास में है, पुट राइटिंग इकतालीस मिलियन के आसपास में है एंड पीसीआर डेटा 0.9 के आसपास में है। तो अगर पीसीआर डेटा यहाँ से थोड़ा कम होता है तो फिर मार्केट थोड़ा सा नेगेटिव साइड में आ सकता है, या फिर पीसीआर डेटा वन से ज़्यादा होता है तो फिर मार्केट यहाँ पे पॉजिटिव वे में जा सकता है। फिलहाल दोस्तों मार्केट का जो ट्रेंड है वो थोड़ा सा साइडवेज बना हुआ है। जब तक पीसीआर डेटा 0.9 से 1.1 के बीच में है तब तक आपको ट्रेड नहीं करना है, मार्केट को देखना है। अगर कोई भी अच्छा सा मूवमेंट मिलता है, कोई भी रेंज बनाता है, उसके बाद में ब्रेकआउट आता है, वहाँ पर आप लोग ज़रूर है वो ट्रेड कर सकते हैं। बट आपको कोई भी वन साइड मूवमेंट है वो अभी तक आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाला है, क्योंकि आप लोग डेटा देख सकते हैं, call writing and put writing दोनों आपको यहाँ पे इक्वल देखने को मिल रही है, इसी वजह से मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सबसे ज़्यादा देखिए चालीस हज़ार के लेवल पे देखिए कॉल राइटिंग भी देखने को मिल रही है एंड पुट राइटिंग भी देखने को मिल रही है। तो अगर मार्केट कल के दिन थोड़ा सा डाउन ओपन होता है तो फिर हो सकता है कि थोड़ा मार्केट डाउन साइड के लिए आ सकता है, लेकिन फिलहाल आपको यहाँ पे मार्केट का जो डेटा है वो आपको एकदम बराबर देखने को मिल रहा है। अगर मार्केट कोई रेंज बनाता है उसके बाद में ब्रेकआउट करता है तो फिर हमें एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। bank nifty में देखिए अगर मार्केट यहाँ पे गैप डाउन ओपन होता है, इस जोन के आसपास में ओपन होता है 39,600 या फिर यहाँ पे थोड़ा ओपन होता है तो भी हम लोग वेट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे भी आपको एक वोलेटाइल मार्केट देखने को मिल सकता है। यहाँ पे अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होगा तो यहाँ पे देखिए चालीस हज़ार की कॉल सेल की जाएगी एंड इसके नीचे में ये जो लेवल है 39,400, ये दोनों पुट और कॉल सेल करने के बाद में मार्केट इसी जोन में यहाँ पे ट्रेड करता हुआ आपको देखने को मिल सकता है। अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग देता है तो फिर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी एंड मार्केट आपको यहाँ पे देखिए फिर से अगर इस जोन को टच करने के लिए आता है तो यहाँ से हो सकता है कि आपको बाइंग एक्टिविटी है वो देखने को मिल सकती है। तो लाइव मार्केट में दोस्तों जो भी प्राइस सेक्शन बनेगा, जो भी डेटा बताएगा उसके हिसाब से हम ट्रेड करेंगे। telegram channel पे आपको इसकी अपडेट है वो प्रोवाइड कर दी जाएगी। चलिए देखते हैं Nifty फिफ्टी इंडेक्स को, उसको हम लोग किस तरीके से कल के ट्रेडिंग सेशन Expiry के दिन हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। सेम दोस्तों आप लोग Nifty में भी देख सकते हैं, आज के दिन जो Nifty की क्लोजिंग आई है वो आई है 17,151 के आसपास में आपको देखने को मिल रही है। प्रीवियस क्लोजिंग से हमें यहाँ पे 44 पॉइंट है वो पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिल रही है। ये आपको रेड कैंडल जरूर देखने को मिल रही है, बट इसकी जो क्लोजिंग है वो पॉजिटिव देखने को मिल रही है क्योंकि मार्केट गैप अप ओपन हुआ था, इसी वजह से आपको यहाँ पे रेड कैंडल देखने को मिल रही है। एंड दोस्तों आपको देखने को मिलेगा 17,200, ये जो दो कैंडल बनी है प्रीवियस, इनका आप लोग हाई देख सकते हैं, इसी के आसपास से यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर रहा है तीन बार यहाँ पे। और ऊपर की साइड में देखिए प्रीवियस सपोर्ट था इसके आसपास 17,300 हमारा एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। तो 17,200 भी हमारा एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है जिसको आज के दिन मार्केट ने फिर से टेस्ट किया। तीन बार ये जोन टेस्ट हो चुका है। अब मार्केट में इसको ब्रेकआउट आने का हो सकता है कि ब्रेकआउट आपको देखने को मिल सकता है। एंड कल के ट्रेडिंग सेशन में जैसे ही यहाँ पे पोजीशन कट होती है तो फिर मार्केट में एक अच्छा खासा मूवमेंट है वो कल के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल सकता है। तो देखते हैं कल के ट्रेडिंग सेशन में क्या होता है, किस साइड मूवमेंट देखने को मिलता है। एक बार हम लोग पंद्रह मिनट के चार्ट में भी देख लेते हैं कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स है एंड क्या हमारा ट्रेडिंग प्लान है वो रहने वाला है। 15 मिनट के चार्ट में भी देखेंगे दोस्तों आपको सिंपल देखने को मिलेगा, ये जो मार्केट ने रेंज बनाई है देखिए ऊपर की साइड में इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन था, यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ पे रेजिस्टेंस है एंड यहाँ पे आज के दिन रेजिस्टेंस फेस किया। तो ये जोन दोस्तों तीन बार यहाँ पे टेस्ट हो चुका है। अब यहाँ पे ये जोन है वो वीक हो चुका है। अब मार्केट फिर से कल के दिन अगर इसके आसपास में आता है सेवनटीन 200 के आसपास में। तो यहाँ पे अगर एक पोज कैंडल बना देता है, उसके बाद में ब्रेकआउट आता है, तो आपको एक अच्छा खासा 100 पॉइंट का मूवमेंट है वो देखने को मिल सकता है। डायरेक्टली 200 से आपको यहाँ पे 300 के आसपास में एक मूवमेंट देखने को मिल सकता है। उसके बाद में आपको मिलेगा दोस्तों 17,350 के आसपास का लेवल एंड उसके बाद में आपको मिलेगा इस जोन में, अगर इस जोन में कहीं पे भी आता है 17,400 के आसपास में, यहाँ पे मार्केट कोई भी प्राइस एक्शन नेगेटिव साइड भी बनाता है तो यहाँ पे एक डाउन साइड का छोटा सा मूवमेंट भी आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पे मार्केट ने देखिए कंसोलिडेशन किया, ब्रेकडाउन आया, तो ये हमारा एक सप्लाई एरिया रहने वाला है, इसको आप लोग जरूर ध्यान में रखिएगा। हम लोग दोस्तों सेलिंग तभी करेंगे जब मार्केट इस रेंज के नीचे में सस्टेन हो जाता है, यानी जो राउंड नंबर है 17,000 का, इसके नीचे में देखिए मार्केट आता है, क्योंकि दो बार यहाँ पे मार्केट सपोर्ट ले चुका है इस जोन के आसपास में, फिर से मार्केट आता है तो यहाँ पे बार बार मार्केट आएगा तो ये जोन भी वीक हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे थोड़ा कंसोलिडेशन करता है, ब्रेकआउट आता है डाउन साइड में, तो फिर हम लोग डाउन साइड के लिए भी जा सकते हैं। बट दोस्तों हमारा सबसे पहला रहेगा कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए ये जो हमारी रेंज बनाई है, इसी जोन में अगर मार्केट फ्लैट ओपनिंग देता है एंड उसके बाद में 17,200 का लेवल अपसाइड के लिए ब्रेक करेगा तो हमें एक अच्छा खासा मूवमेंट है वो bank nifty फिफ्टी में भी देखने को मिल सकता है। बट दोस्तों हो सकता है कि मार्केट कल के दिन भी गैप अप ओपनिंग दे सकता है, तो गैप अप ओपनिंग के केस में आपको फिर से प्राइस एक्शन को फॉलो करना है एंड आपको वेट करना है। कोई भी अपॉर्चुनिटी मिलती है तभी आपको ट्रेड करना है, नहीं मिलती है तो आप लोग शांति से बैठ सकते हैं। अगर आपको जब भी मौका मिलता है तब आप लोग ट्रेड कर सकते हैं। या फिर दोस्तों अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है इस जोन के आसपास में, तो यहाँ पे भी हम लोग वेट करेंगे, जो भी प्राइस एक्शन बनेगा उसके हिसाब से ट्रेड करेंगे। आपको रेंज का इंतजार करना है, कोई ना कोई रेंज है वो यहाँ पे जरूर बनाएगा, उसके हिसाब से हम लोग ट्रेड करेंगे। ये आप लोग ध्यान में रखिएगा, यहाँ पे मार्केट ने दो बार सपोर्ट फेस किया है, इस जोन के आसपास में मार्केट आता है तो फिर से यहाँ पे सपोर्ट फेस कर तक कर सकता है, ऊपर जा सकता है, नहीं जाता है, यहाँ पे टाइम स्पेंड करता है तो फिर भी ब्रेकआउट यहाँ पे आ सकता है। तो कोई भी प्राइस एक्शन बनेगा उसके हिसाब से हम ट्रेड करेंगे। ज़्यादा बड़ा गैप अप या फिर गैप डाउन ओपनिंग देता है तो लाइव मार्केट के हिसाब से हम लोग ट्रेड करेंगे। एक बार हम लोग Nifty फिफ्टी इंडेक्स का भी ओपन इंटरेस्ट का डेटा चेक कर लेते हैं ताकि हमें डायरेक्शन का पता चले एंड कौन-कौन से लेवल्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है उसका भी हमें देखने को पता चले। सिंपल दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कॉल राइटिंग आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। Nifty में जरूर आपको पुट राइटिंग आज के दिन इंक्रीज हुई देखने को मिल रही है 8.5 मिलियन। कॉल राइटिंग देखिए 1.5 मिलियन है, तो यहाँ पे पुट राइटिंग का प्रेशर थोड़ा सा ज़्यादा है मार्केट का, जो आज का इंट्राडे हम लोग देख रहे हैं। ओवरऑल हम लोग पोजीशन को देखा जाए तो दोस्तों आपको देखने को मिलेगा अभी भी मार्केट का जो डेटा है पीसीआर 0.8 के आसपास में है एंड टोटल कॉल राइटिंग देखिए वह 103 मिलियन के आसपास में है, फोर एटी फोर मिलियन के आसपास में आपको पुट राइटिंग देखने को मिल रही है। तो थोड़ा सा मार्केट का सेंटीमेंट अभी भी थोड़ा सा दोस्तों नेगेटिव है। अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग देता है तो फिर से हम लोग नेगेटिव सेंटीमेंट के साथ में ट्रेड करने वाले हैं। मार्केट जब तक कोई ना कोई यहाँ पे टाइम स्पेंड करता है, रेंज करने के बाद में अगर ब्रेकआउट करेगा तो ही हम अप साइड के लिए हम लोग ट्रेड करेंगे। देखते हैं दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में डेटा क्या बताता है, क्या प्राइस एक्शन बनता है, उसके हिसाब से ही हम लोग ट्रेड करेंगे। कोई भी अपॉर्चुनिटी बनेगी telegram channel पे आपको शेयर कर दी जाएगी। सो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए सीखते रहो, कमाते रहो एंड खुश रहो।